आप लोगों की मुहबबत इतना अच्छा फीडबैक आप हमेशे से देते हैं अपनी मुहबबत हैं निशावर करते रहते हैं और मेरा भी फर्स बनता है कि जो जो चीज आप उसे पूछते हैं उसके बारे में मैं आपको बताता रहूं काफी सारे हमारे जो वजाइफ हैं वो आपने यूट्यूब पे भी और मेरे पेज राजा हैदर ओफिशल जो फेस्बुक का पेज है उस पे भी देखा है एक इमेल बहुत ज़्यादा हमें जो मुसूल होती है या मुझसे पूछे जाने वाले सवालों में सबसे ज़्यादा एक सवाल पूछा जाता है कि हैदर साब हमें थोड़ा सा ये बता दीजिए कि हम पे रहमते नाजल क्यों नहीं होती है यानि हमारे मसले मसाइल हल क्यों नहीं होते कि जितनी भी नेमते हैं मेरे उस इलाही की परवर्दिगार की वो आप पे नाजल होना शुरू हो जाएंगी आपके रिस्क का मसला है तो रिस्क का मसला हल हो जाएगा अगर आपकी इमिग्रेशन का प्रॉब्लम है मुलक से बाहर आना जाना सफर रिलेशन्शिप में कोई प् सकता है इसकी बाराम कर देगा बारिश कर दे गापपे चुटा सा वजीफा है इसको रोज आना अपने 13 मृतबह पढ़ना है और पांच वक्की नमाज के बार 15 कि अभार 10 मरत पढ़ना है क्या 나올म आपने कुरान पाक को पूलना है उसका 12 नमबर 14 आ आपने open करना है 14 नमर जो जो है वो 18 है मेरे दोस्तों सुरह नाहल 14 से पारा जब आपने कोलना है तो आयत नमबर 18 सुरह नाहल की आपने ये 13 मरतबा पढ़नी है और अवल और आखिर आखिर आपने 7 दफा दरूज शरीफ पढ़ना है कितना असान सा है इसको पानी पे दम करना है आपने 7 बार अवल ज़िफा पढ़ना आपने सुरह नाहल और आयत मुबारका जो है वो 18 है और पारा जो हो 14 है पानी पे दम करना है पाँच वकी नमाज में आपने इसको पढ़ना है वजीफ़े के तरीका यह है कि कम घख्र परवाणी से आपको अता होती है ओँठ आपकती लिए कि खितना श करता है और जहां जहां वो चाहता है वो आपका दिकर करवा देता है तो परवर्दगा आपकी मुश्किलें आसान करें मेरी तरफ से तो बहुत सारी चीजें आपको मिलती रहेंगी ज्यादा से ज्यादा आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें यूट्यूब का जो सकते हैं और दूसरा मेरा फेस्बुक जो है राजा हैदर ऑफिशल उसको भी लाइक करें आपके कोई भी कमेंट्स हो मुझ तक पहुंचना बड़ा ज़रूरी है अगर आप मुझसे प्राइवेट मीटिंग करना चाहते हैं स्ट्रॉलजी या निम्परालीजी के हवाले से पा मेरे राजा हैदर फेस्बुक के पेज मैं इन बॉक्स भी कर सकते हैं आपकी बहुत सारी महबत हैं हम तक पहुंच गई और मेरा बहुत सा प्यार सासों ने वफा की तो एक बार फेर आपके दिलों पे दस्तक देने के लिए हाज़र हो जाएंगे तब तक के लिए पामाने खोड़ा